आज के इस वीडियो में दो स्टूडेंटों का यहाँ पे टक्कर होने वाला है और कैसा टक्कर होगा, ये होगा मौखिक टक्कर। इस टेस्ट का नाम है मौखिक टक्कर और ये आपका फिजिक्स का टक्कर होगा, फिजिक्स का होगा। साथ ही साथ अगले वीडियो में आप मैथ का भी देखेंगे। सबसे पहले इन्हीं दो लोगों में से हम चुनेंगे, उसके बाद जितने भी स्टूडेंट यहाँ पर आपको दिखाई पड़ रहे हैं, बारी बारी से हर वीडियो में आप देखेंगे, अलग-अलग दिन अलग-अलग वीडियो डालेंगे और इन सब लोगों का टेस्ट होगा। यानी 2023 की तैयारी अभी से शुरू कर दी गई है इन लोगों की। तो अभी हमने पहला और दूसरा चैप्टर फिजिक्स का एनसीईआरटी बेस्ड एनसीईआरटी बुक से, और साथ ही साथ बुक का जो दूसरा पार्ट है एनसीईआरटी बुक के दूसरे पार्ट का फिजिक्स पहला चैप्टर भी स्टार्ट कर दिया गया है। और अभी तक हम लोग दर्पण तक पढ़े हुए हैं, यानी गोलीय दर्पण के लिए सूत्र तक। तो जहाँ तक मैंने पढ़ाया है वहाँ तक इन लोगों से पूछा जाएगा प्रश्न। अब देखते हैं दो लोगों में सबसे ज़्यादा कौन बताएगा, ठीक है। और जो बताएगा उसको कुछ न कुछ इनाम मिलेगा, भले वो सस्ता इनाम हो, लेकिन इनाम तो इनाम होता है भाई। तो ज़रा यहाँ से दो लोगों में हम खड़ा कराना चाहेंगे। सबसे पहले ये रिया और इनका नाम है राधा, दो लोग खड़े हो जाएं। अब देखिए क्वेश्चन हम करेंगे और जवाब जो है क्या होता है कि जवाब जैसे ये नहीं दे पाएंगे, ये जब नहीं दे पाएंगे तो मान लो ये हार गई और फिर इनका नंबर आएगा। फिर अगला क्वेश्चन जब पूछेंगे तो वही क्वेश्चन ये बता देंगी, फिर इनसे कुछ नया पूछा जाएगा, इनको नहीं मालूम है तो वही क्वेश्चन इनसे पूछा जाएगा, अगर ये बता दी तो वो फिर हार जाएंगे। तो इस तरीके से हार जीत होती रहेगी। लास्ट में इनका रिजल्ट हम निकालेंगे कौन जीता कौन हारा, या फिर आप भर क्लियर कर देंगे कि कौन जीता कौन हारा। ये है टक्कर, ठीक है। देखिए यहाँ पर तो हम दो लोगों से कंपटीशन करा रहे हैं। आप जो भी ये पढ़ाई कर रहे हैं इंटर पढ़ने के लिए, इंटर एग्जाम देने के लिए, लेकिन आगे भी आपको एक तैयारी करनी है नौकरी के लिए, तो वहाँ पर कोई एक दो आदमी नहीं बैठेंगे। तो अभी से आप एक दूसरे से कंपटीशन में अच्छे से कंप-, मतलब अपने बगल में कंपटेटिव इस तरीके से भावनाएं रखेंगे कि हम इनसे कंपटीशन करें, तो आपके लिए ज़्यादा बेटर होगा, ठीक है। क्योंकि अगर कंपटीशन नहीं है आपके अंदर तो तरक्की नहीं कर सकते।
और जिस एग्जाम में बैठेंगे ना, आपके बगल ही आपका कंपटीटर होगा, इसलिए कंपटीशन में कंपटीटर बनना बहुत ज़रूरी होता है। तो सबसे पहले देखिए, पहले चैप्टर से, दूसरे चैप्टर से और चैप्टर नंबर नाइन से इन लोगों से क्वेश्चन दागा जाएगा। अब देखते हैं उन क्वेश्चनों का कौन सामना करना, कौन सामना कर पाता है। तो सबसे पहले जो पहला प्रश्न है, क्वेश्चन उसमें अच्छे भी होंगे, इजी भी होंगे, है ना, मीडियम में हो, मतलब सभी प्रकार के क्वेश्चन देंगे हम। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है, जो विद्युत बल रेखाएं होती है एक दूसरे को काटती क्यों नहीं है, बताइए।
क्योंकि दोनों पर समान आवेश होता है और प्रतिकर्षित करेंगी।
दोनों पर समान आवेश होता है, इसलिए दोनों बल रेखाएं एक दूसरे को प्रतिकर्षित करती हैं, इसलिए दोनों बल रेखाएं एक दूसरे को काटती नहीं। इनका जवाब सही है। अच्छा ये बताइए, जो बल रेखाएं होती हैं वो सिकुड़ने का प्रयत्न कर, क्यों करती हैं, बताइए।
एक पर धनावेश होगा और एक पर ऋणावेश होगा तो दोनों एक दूसरे को आकर्षित करेंगी तो विद्युत बल रेखाएँ सिकुड़ेंगी।
यानी एक पर धन आवेश और एक पर ऋण आवेश, तो धन और ऋण क्या करता है, एक दूसरे को आकर्षित करता है, इसलिए वह दोनों वस्तुएं एक दूसरे को क्या करती है, दो बल रेखाएं एक दूसरे सिकुड़ने का, बल रेखाएं सिकुड़ने का प्रयत्न करती हैं। अब हम इनसे पूछना चाहेंगे, डेरिवेशन भी आपको यही बताएंगे, यानी पूरा डेरिवेशन मौखिक रूप से हल करेंगे। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज जो है एग्जाम में आने वाले क्वेश्चन ही हम पूछेंगे। तो आपका ये प्रश्न है कि गॉस का प्रमेय का निगमन करना है, ठीक है, तो गॉस के प्रमेय का निगमन जरा करिए पूरा,
नियमित
पहले डिफिनीशन बताइए गॉस के प्रमेय।
किसी बंद पृष्ठ से गुजरने वाला सब किसी बंद कि, किसी बंद पृष्ठ से गुजरने वाला कुल विद्युत फ्लक्स उस पृष्ठ द्वारा घिरे हुए कुल आवेश का वन अपान एप्सिलॉन आर गुना होता है। फाई बराबर क्यू अपान एप्सिलॉन आर.
हम्म, आगे अब इसको जरा, अ, अ, सिद्ध करिए। निगमन करने के लिए देखिए पाँच नंबर के क्वेश्चन आते हैं, है ना। जैसे इस बार आया था अनंत लंबाई के सीधे धारावाही चालक तार, ऐसे ही, अ, गॉस का प्रमेय बहुत इंपॉर्टेंट है 2023 के दृष्टिकोण से, क्योंकि इस बार निकालेगा नहीं, इस बार कोरोना वोरोना नहीं है। तो गॉस का प्रमेय सिद्ध करके बताइए जरा।
केस फर्स्ट.
हाँ, सभी केस बताइए।
केस फर्स्ट माना गोले पृष्ठ के माना गोले पृष्ठ पर उपस्थित कुल आवेश प्लस क्यू एवं त्रिज्या आर हो तो फाई बराबर ई ए कॉस थीटा। यदि पृष्ठ डेल्टा ए तथा विद्युत फ्लक्स डेल्टा फाई हो तो डेल्टा फाई बराबर E into E into delta A cos theta. चूँकि थीटा बराबर जीरो अंश तो डेल्टा फाई बराबर E into delta A into cos zero, चूँकि कॉस जीरो अंश का मान वन तो डेल्टा फाई बराबर E into delta A into one, delta phi बराबर ई इंटू डेल्टा ए। समीकरण एक, यदि संपूर्ण पृष्ठ का विद्युत फ्लक्स फाई हो तो फाई बराबर सिग्मा डेल्टा फाई। समीकरण दो समीकरण दो में सिग्मा डेल्टा फाई का मान रखने पर, समीकरण दो में सिग्मा डेल्टा फाई का मान रखने पर फाई बराबर sigma E into delta A, phi बराबर E into sigma delta A. चूँकि सिग्मा डेल्टा ए बराबर ए तो फाई बराबर ई ए, चूँकि ए बराबर one upon four pi epsilon naught into Q upon R square और ए बराबर फोर पाई आर स्क्वायर तो फाई बराबर one upon four pi epsilon naught into Q upon R square into four pi R square. Four pi से फोर पाई कैंसिल, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा तो फाई बराबर क्यू अपान एप्सिलॉन not.
देखिए इन्होंने गॉस का प्रमेय मौखिक रूप से सिद्ध किया, ठीक है। हम चाहते हैं जो बच्चे इसको देख रहे हैं इस वीडियो को वो भी ऐसा सिद्ध करें, क्योंकि एग्जाम में टाइम नहीं होता है आपके पास और आप अभी से मौखिक दिमाग में सेटअप किए रहेंगे तो एग्जाम में आप हड़बड़ी आएंगे नहीं, क्योंकि वहाँ पे हड़बड़ी में हो जाती है गड़बड़ी, ठीक है। अब, अब दूसरा केस बताइए इसी का।
केस सेकेंड, माना गोली पृष्ठ माना किसी, किसी अनियमित पृष्ठ के
देखिए एक चीज कमी इन लोगों को निकालनी है, अगर ये गलती बताएंगी तो कहीं पर भी ये कमी करती हैं, तो आपको उस कमी को बताना है। भाई जीतना है दोनों में से किसी एक को, ठीक है। अगर कमियां नहीं निकलेगा तो जीतेगा कौन? जीत तो होना चाहिए ना। एग्जाम हो रहा है, पास दो सी-, एक सीट है और दो लोगों को मैंने बैठा दिया एग्जाम में, पास तो किसी एक को ही होना है ना। तो अब दोनों में से टक्कर हुआ है, पास किसी को एक होना है, कांटों का टक्कर होना चाहिए। यहाँ पे जीतना किसी को एक है तो गलती निकालना पड़ेगा। बताइए,
माना गोली पृष्ठ के केंद्र पर उपस्थित कोई आवेश प्लस क्यू एवं केंद्र ओ से पी के बीच की दूरी आर वन तथा केंद्र पर बना कोण डेल्टा ओमेगा वन हो तो सूत्र फाइव
तो गलती हो गई तो क्या कर रहे हैं?
गलती हो जाएगा तो बताओ कि आप ये गलती बता रही हैं,
तो अनियमित आकृति के केंद्र पर उपस्थित विभव तथा दूरी आर.
मतलब ये गलती बता रही हैं, कहाँ गलती है जी?
गोली के स्थान पर अनियमित आकृति होगी।
हाँ तो बताओ, चलो एक जगह गलती तुम्हारी निकाल दी, आगे बोलो।
सूत्र ई बराबर one upon four pi epsilon naught into Q by R से ई बराबर one upon four pi epsilon naught into Q upon R one R one square.
यदि यदि पृष्ठ डेल्टा ए तथा विद्युत फ्लक्स डेल्टा फाई हो तो फाई बराबर vector E dot vector A, phi बराबर वेक्टर फाई बराबर ई ए कॉस थीटा। चित्र से डेल्टा फाई वन बराबर E into delta A one cos theta one. E का मान ई का मान रखने पर डेल्टा फाई वन बराबर one upon four pi epsilon naught into Q upon R one square into delta A one into cos theta one. Delta phi one बराबर Q upon four pi epsilon naught into delta delta A one delta A one cos theta one upon R one square. चूँकि डेल्टा ओमेगा वन बराबर delta A one cos theta one upon R one square, तो डेल्टा फाई वन बराबर Q upon four pi epsilon naught into delta omega one. Delta delta omega one. इसी प्रकार एन पृष्ठ के लिए डेल्टा फाई टू बराबर Q upon four pi epsilon naught into delta omega two dot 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 delta phi n बराबर Q upon four pi epsilon naught into delta omega n. यदि संपूर्ण पृष्ठ का विद्युत फ्लक्स यदि संपूर्ण पृष्ठ का विद्युत फ्लक्स फाई हो तो फाई बराबर delta phi one plus delta phi two plus delta phi three plus dot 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 plus delta phi n. इसमें मान रखने पर फाई बराबर फाई बराबर Q upon four pi epsilon naught into delta omega one धन Q upon four pi epsilon naught into delta omega two धन डॉट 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 धन Q upon four pi epsilon naught into delta omega n. Q upon four pi epsilon naught common ले लेंगे तो फाई बराबर Q upon four pi epsilon naught into into delta omega one धन डेल्टा ओमेगा टू धन डॉट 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 धन डेल्टा ओमेगा एन। फाई बराबर Q upon four pi epsilon naught into sigma delta omega n. चूँकि सिग्मा डेल्टा ओमेगा एन बराबर फोर पाई तो फाई बराबर Q upon four pi epsilon naught into four pi, four pi से फोर पाई कैंसिल, फाई बराबर क्यू अपान एप्सिलॉन not.
तो यहाँ पर इन्होंने गॉस के प्रमेय सिद्ध कर दिया, ठीक है, और एक जगह गलती भी किया है जो कि इन्होंने गलती इनका निकाला है, ठीक है, तो एक जगह गलती आपका हुआ है। अब देखिए अगला प्रश्न इनसे है। पहला जो प्रश्न है इनसे वो है संधारित्र की संचित ऊर्जा के लिए सूत्र बताइए।
संधारित्र के लिए संचित ऊर्जा के लिए सूत्र यू बराबर हाफ क्यू इंटू वी.
हाँ, और क्या होता है?
यू बराबर हाफ क्यू इंटू यू बराबर half C into V square U बराबर half Q square by C.
मतलब तीनों सूत्र इन्होंने बताया। दूसरी चीज आप बताइए, अगला जो प्रश्न है तो ये जरा बताइए, समतल दर्पण के सामने अगर कोई प्रतिबिंब बने तो उसकी वक्रता त्रिज्या कितनी होगी?
अनंत,
क्यों अनंत होगी?
क्योंकि समतल दर्पण दो बिंदु
क्यों होगी इसकी वक्रता त्रिज्या अनंत? बताइए।
क्योंकि समतल दर्पण में दो बिंदु से किरणें निकलती हैं तो वो दो किरणें अनंत पर मिलती हैं, तो इसलिए समतल दर्पण की त्रिज्या अनंत होती है।
ये, ये सही बता रहे हैं कि गलत बता रहे हैं? बता सकती है? ये सही बता रहे हैं गलत? ये कह रहे हैं दो किरण जो है अनंत पर मिलेंगी, इसीलिए जो है इसकी वक्रता त्रिज्या अनंत होती। हम तो नहीं संतुष्ट हैं इनसे। इसका मतलब इस प्रश्न में तुम भी फंस रही हो। अगर तुम नहीं पकड़ पाई तो दो क्वेश्चन तुम्हारे गलत हो जाएंगे और अभी तुम हार चुकी हो। बताइए ये, ये वाला प्रश्न ये तुम कहाँ सही कर सकती हो, बताओ जरा।
इसका केंद्र अनंत पर होता है।
हाँ, अनंत, अनंत पे कर रही हैं, कैसे होता है अनंत पे? ये सच है कि अनंत पर होता है, लेकिन कैसे होता है हम नहीं संतुष्ट हैं इनके पास।
जी समतल दर्पण है तो जैसे ये समतल है तो ये और ये बिंदु अनंत मिलेगा, समांतर नहीं मिलेगा।
हाँ, तो यहाँ से देखो अभी सही बता रही हैं, जैसे ये समतल दर्पण है, इसको हम बढ़ाएंगे, ये दर्पण का ये वाला भाग बढ़ाएंगे और इस दर्पण का ये, तो ये जाके एक दूसरे को यहाँ तो नहीं मिलेंगी, अनंत पर मिलेंगी।
अनंत मिलेगा।
तो अभी जाके इन्होंने सही जवाब दिया। अगला जो प्रश्न है, समतल दर्पण की क्षमता कितनी होती है?
क्षमता जीरो होती है, आवर्धन क्षमता एक होती है,
आवर्धन क्षमता एक होती है। एक क्यों होती है?
क्योंकि प्रतिबिंब की ऊंचाई और वस्तु की ऊंचाई बराबर होती है। तो यम बराबर आई अपान ओ, तो प्रतिबिंब मान लीजिए पाँच फीट का है तो वस्तु भी पाँच फीट का होगी, तो पाँच बाई पाँच तो वन आएगा,
बराबर हो। अगर हम तुम्हें किसी दर्पण की ओर दौड़ा दें, देखते रहो सब लोग, अगर इनको दौड़, ये मान लीजिए आप एक दर्पण है और इनको आपकी ओर दौड़ा दें तो आपका प्रतिबिंब उस दर्पण में कितना दिखाई पड़ेगा, कितने वेग से आएगा?
टू टू इन दुगना हो जाएगा।
दुगुना वेग से। यानी अगर आप किसी समतल दर्पण के सामने भी वेग से गतिशील कर रहे हैं तो आपका जो प्रतिबिंब है वो टू we वेग से आता हुआ प्रतीत होगा। सपोज that आप किसी दर्पण के सामने 40 किलोमीटर प्रति घंटा के वेग से आ रहे हैं तो आपका प्रतिबिंब 80 किलोमीटर प्रति घंटा के वेग से आता हुआ प्रतीत होगा। अवतल दर्पण के बारे में जानती हो?
अवतल दर्पण ऐसा कांच का जब किसी गोली कांच के ऐसा दर्पण जिसके ऊपरी तल पर काले कर दिया तथा दबा हुआ तल परावर्तित तल बन जाता है तो उसे अवतल दर्पण कहते हैं।
हाँ
और दूसरी डिफिनीशन
तो जी यहाँ भी तो ये अटके हमारे तरह।
तो गलती है निकाले ना तो सही था।
हाँ सही है।
जब किसी कांच के खोखले गोले को काटा जाता है तो उसके ऊपरी तल उभरा हुए तल पे चांदी या पारे को लेप लगाकर उसके ऊपर लोहे का लाल ऑक्साइड पेंट कर दिया तथा तथा दबा हुआ तल परावर्तित तल बन जाता है तो ऐसे दर्पण को अवतल दर्पण कहते हैं।
अच्छा ये बताइए, अवतल दर्पण के कितने कंडीशन में, ध्यान समझिएगा सभी लोग क्वेश्चन, जितने यहाँ ऑफलाइन बैठे हैं और जो वीडियो को देख रहे हैं वो भी समझे और वो भी जवाब दें।
अगर आप भी कहीं पे पढ़ रहे हैं तो आप भी इस प्रश्न को देखिए और जवाब दीजिए कि आपको आ रहा है कि नहीं, जितना पढ़े हो कुछ मतलब का है कि नहीं है। ऐसे जब बेफोकटे में पढ़ाई कर रहे हो कि कॉपी में लिख के धर देते हो तुम लोग। अवतल दर्पण का वो कौन सा कंडीशन है जहां पर उसकी आवर्धन क्षमता एक से अधिक होती है और क्यों होती है, जरा बताइए।
जब वस्तु मुख्य फोकस पर स्थित हो तो उसका प्रतिबिंब अनंत प्राप्त होता, वास्तविक उल्टा वस्तु से बहुत बड़ा होगा, इसकी आवर्धन क्षमता एक से अधिक होगी।
हम्म, और कहाँ होगा? फोकस पर रख दिए तो अनंत पर माने कहाँ कहाँ एक से अधिक बनेगा,
एक के बराबर एक के बराबर होगा जब वस्तु वक्रता के
कहाँ कहाँ एक से अधिक होगा, कितने कंडीशन में होगा, सभी कंडीशन बताइए। और कहाँ कहाँ होगा, चाहे वास्तविक हो चाहे आभासी हो। अवतल दर्पण के कंडीशन में आवर्धन क्षमता की तीन स्थिति बताइए, ध्यान दीजिए। आवर्धन क्षमता की तीन स्थिति बताइए जहां पर उसका आवर्धन क्षमता यम का मान एक से अधिक होगा। ध्यान समझिए, यम का मान एक से अधिक होगा अवतल दर्पण में, तीन स्थिति बतानी है, बताइए।
जब वस्तु वक्रता केंद्र एवं फोकस के बीच स्थित हो तो उसका प्रतिबिंब अनंत और वक्रता केंद्र के बीच बनेगा, वास्तविक उल्टा वस्तु से बड़ा
हम्म, तो इसका क्या मतलब है,
वस्तु से बड़ा तो आवर्धन क्षमता एक से अधिक होगा, क्योंकि वस्तु वस्तु छोटा है प्रतिबिंब बड़ा है।
क्यों प्रतिबिंब बड़ा है, किस सूत्र से?
और यम बराबर आई अपान ओ
यम बराबर आई अपान ओ से। अगर वस्तु को वक्रता केंद्र फोकस के बीच में रखेंगे तो उसका प्रतिबिंब अनंत और वक्रता केंद्र के बीच में बनेगा, ठीक है, बड़ा बनेगा, वास्तविक बनेगा, उल्टा बनेगा, ठीक है। और वहां पे वैल्यू रखेंगे तो यम का मान एक से अधिक आएगा। अच्छा ये बताइए यम का चिन्ह क्या होगा, क्यों?
निगेटिव, क्योंकि चिन्ह परिपाटी से चिन्ह परिपाटी यही कहता है कि जब वस्तु मुख्य अक्ष के नीचे स्थित हो तो प्रतिबिंब या वस्तु हो तो उसकी चिन्ह उसका चिन्ह ऋणात्मक होता है।
अच्छा ये दूसरा दूसरा स्थिति बताइए, यम का मान एक से अधिक होगा,
जब वस्तु अनंत पर स्थित हो तो उसका प्रतिबिंब अनंत, जब वस्तु फोकस पर स्थित हो तो उसका प्रतिबिंब अनंत बनेगा, वास्तविक उल्टा वस्तु से बहुत बड़े बनेगा, इसकी आवर्धन क्षमता एक से अधिक होगी।
धनात्मक होगी कि ऋणात्मक, क्यों होगी ऋणात्मक?
ऋणात्मक, क्योंकि मुख्य अक्ष के नीचे है प्रतिबिंब, नीचे है प्रतिबिंब।
मुख्य अक्ष के नीचे है। और कहां पे कंडीशन और बताइए।
जब वस्तु ध्रुव एवं फोकस के बीच जब वस्तु ध्रुव एवं फोकस के बीच रखा जाए तो उसका प्रतिबिंब दर्पण के पीछे बनेगा, आवर्धन क्षमता एक से अधिक होगा, पॉजिटिव होगा,
हम्म, पॉजिटिव होगा,
वह आभासी सीधा वस्तु वस्तु से बड़ा।
आभासी सीधा वस्तु से बड़ा, यानी तीनों कंडीशन इन्होंने बनाया, पहला फोकस पर, दूसरा फोकस और वक्रता केंद्र के बीच में, तीसरा ध्रुव और फोकस के बीच में। ठीक बताया, राइट एकदम। अगला क्वेश्चन आपसे है जो अवतल दर्पण है, अपसारी है कि अभिसारी?
अभिसारी है।
अपसारी का क्या मतलब है?
यह किरणों को एकत्रित करता है। यह एक बिंदु पर ला मिलता है।
मतलब दर्पण। अच्छा, इसका दृष्टि क्षेत्र क्या होता है?
कम होता है।
देखिए, जो अवतल दर्पण है ना, इन्होंने कहा कि अवतल दर्पण का दृष्टि क्षेत्र कम होता है। क्यों होता है? मैंने इनसे पूछा तो इन्होंने कहा कि यह किरणों को एकत्रित करता है, यानी ढेर सारी किरणों को डालेंगे तो एक बिंदु पर एकत्रित करेगा। इसीलिए प्रकाश को ढेर किरण डालो, ज्यादा से ज्यादा किरण डालो तो प्रकाश को एक बिंदु पर एकत्रित कर लेता है और प्रकाश एक बिंदु पर ज्यादा दिखाई पड़ता है, जिसके कारण अवतल दर्पण का उपयोग आंख, कान, नाक, गले के निरीक्षण के लिए डॉक्टर करते हैं। ठीक है, जो आंख, कान, नाक के डॉक्टर होते हैं वो देखने के लिए किस दर्पण का उपयोग करते हैं? अवतल दर्पण का उपयोग करते हैं। ठीक है, तो आपने दो गलत बताया, अभी इनकी जीत होती है। अच्छा चलो एक ही मानो। तो यहाँ पर अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे थोड़ा हैवी क्वेश्चन करते हैं। आप जो है सिद्ध करना है, जब दो संधारित्रों को समांतर क्रम में जोड़ें, हाँ समांतर क्रम में जोड़ें तो उनकी तुल्य संधारित्र की धारिता के लिए सूत्र सिद्ध करना है आपको। अच्छा दो नहीं तीन करते हैं क्योंकि बुक में तीन ही दिया, मैंने भी सिद्ध कराया है। तीन संधारित्र को समांतर क्रम में जोड़ देते हैं, ऐसे एक ऊपर एक नीचे एक नीचे, ठीक है। और अगर जो भी नहीं देखे बच्चे वो हमारे प्लेलिस्ट में जाकर सेकंड चैप्टर खोलेंगे, प्लेलिस्ट में बना हुआ है, मैंने पढ़ाया है। अब इसको ये जो है मौखिक रूप से सिद्ध करेंगे, तो सिद्ध कर लोगे तो बताइए, सिद्ध करके समांतर क्रम में संधारित्रों का संयोजन।
माना तीन संधारित्र समांतर क्रम में इस प्रकार
चित्र पहले बताओ जरा मौखिक रूप से, क्योंकि बच्चे डिमांड करते हैं सर आप चित्र नहीं बतवाते, बच्चियों से या बच्चों से जो भी, चित्र जरा बताइए कैसे चित्र को रखेंगे।
चित्र सर्वप्रथम एक बिंदु लेते हैं ए और बी तथा बी से तीन संधारित्र लेते हैं।
हम्म हम्म
तो जिसका विभव तीनों संधारित्रों का विभव समान रहेगा तथा आवेश क्यू वन और क्यू टू तथा क्यू थ्री होगा तथा संधारिता सी सी वन और सी टू और सी थ्री होगा।
हम्म
तो इसका सूत्र सूत्र माना सी तीन संधारित्र समांतर क्रम में इस प्रकार जुड़े हैं कि पहले संधारित्र का पहला सिरा विद्युत स्रोत से तथा अंतिम संधारित्र का अंतिम सिरा पृथ्वी से जुड़ा है।
अब सिद्ध करिए। हम्म
तो सूत्र सी बराबर क्यू अपान वी तो क्यू बराबर सी इंटू वी तो क्यू वन बराबर सी वन इंटू वी समीकरण एक क्यू टू बरा क्यू टू बराबर सी टू इंटू वी समीकरण दो क्यू थ्री बराबर सी थ्री इंटू वी समीकरण चार।
हम्म हम्म
परिणामी आवेश क्यू हो तो क्यू बराबर Q one plus Q two plus Q three समीकरण चार।
देखते रहना, कहीं पे गलत हो बोल दो ना, हम नहीं बोलेंगे क्योंकि हम तो पूछने वाले हैं ना।
तो
अब कंपटीशन तुम लोग से है, किसको आगे बढ़ना है वो अपना समझ लो। चलो आगे बढ़ो।
समीकरण चार में क्यू वन और क्यू टू और क्यू थ्री का मान रखने पर क्यू बराबर C one into V plus C C two into V plus C three into V तो क्यू बराबर सी क्यू बराबर वी कोष्टक C one plus C two plus C three. समीकरण पाँच, माना तीनों संधारित्र के जगह पे एक ऐसा संधारित्र लेते हैं जिसका आवेश क्यू तथा विभव वी तथा धारिता सी हो तो क्यू बराबर सी इंटू वी. समीकरण छः, समीकरण पाँच और छः की तुलना करने पर सी इंटू वी बराबर V into C one plus C two plus C three तो वी से we cut जाएगा तो क्यू बराबर सी बराबर C C one plus C two plus C three सिद्ध हो गया।
यानी इन्होंने सिद्ध कर दिया C बराबर C one plus C two plus C three. प्रतिरोध क्या होता है बताइए?
प्रतिरोध नहीं पढ़ाए हैं।
प्रतिरोध नहीं पढ़ा है क्योंकि तीसरे चैप्टर में है ना, देख लो याद है इनको, प्रतिरोध नहीं पढ़ा है। वैद्युत धारा बता दो,
विद्युत आवेश की प्रवाह की दर को विद्युत धारा कहते हैं। इसे आई से प्रदर्शित करते हैं। आई बराबर क्यू अपान टी यह अदिश राशि है इसका ए होता है।
बीमी सूत्र इसका। तो चलिए यहाँ पर आपको कैसा यह वीडियो लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और दूसरी चीज़ और जो बच्चे हैं वो उसको नेक्स्ट वीडियो में हम डालेंगे। तो यहाँ पर इन्होंने एक क्वेश्चन गलती किया है, तो आप समझ लीजिए रिजल्ट क्या होगा। तो ये रिया जीत गई या फिर राधा, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो अगले वीडियो फिर मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।